नाबालिग से ज्यादती के मामले में ताउम्र कारावास की सजा काट रहे Asaram को पहली बार सात दिन की पैरोल मिल गई। बताया जा रहा है कि पैरोल की अवधि में Asaram महाराष्ट्र के मधोबाग में इलाज करवाएँगे। इस दौरान वो पुलिस कस्टडी में ही रहेंगे। नमस्कार, मैं हूँ शेख जूही, आप देख रहे हैं the Nagari news. Rajasthan high court के जस्टिस पुष्पेंद्र सिंह भाटी ने तिरासी साल के Asaram को इलाज के लिए सात दिन की पैरोल दी। स्वघोषित बाबा ने बाहर आने के लिए कई बार कोर्ट के दरवाजे खटखटाए, लेकिन कोर्ट ने उनकी एक ना सुनी। Asaram को नाबालिग के साथ जाति के मामले में इकतीस अगस्त 2013 को गिरफ़्तार किया गया था। इसके बाद उसके अनुयायियों ने देश विदेश में कई जगहों पर विरोध प्रदर्शन किए थे। बावजूद इसके Asaram पर कानूनी प्रक्रिया चलती रही। केस की सुनवाई के दौरान Asaram पर एक और रेप केस का चार्ज लगा। कोर्ट ने दोनों ही मामले में लंबी सुनवाई के बाद Asaram को दोषी करार दिया था। कोर्ट की सजा के बाद Asaram फ़िलहाल जोधपुर सेंट्रल जेल में बंद थे। ये वही जेल है जहाँ पर सलमान खान को भी बंद किया गया था। हालाँकि सिर्फ़ तीन दिन बाद ही सलमान खान यहाँ से बाहर आ गए थे। Asaram सलमान के मामले का कई बार ज़िक्र कर चुके हैं। आगामी इकतीस अगस्त को Asaram को जेल गए 11 साल पूरे हो जाएँगे। इतने सालों में Asaram को एक बार भी ना तो जमानत मिली और ना ही पेरोल। Asaram ने हाईकोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक सभी दरवाजे खटखटाए और पिछले 11 साल में 15 से ज़्यादा अर्जियाँ भी लगाई। इस बीच कोर्ट में कई दिग्गज वकीलों ने Asaram की पैरवी की, लेकिन एक दिन की भी राहत Asaram को नहीं दी गई। सेंट्रल जेल के दरवाजे कुछ ऐसे बंद हुए कि अब जाकर Asaram को बाहर आने का मौका मिला है। 25 अप्रैल 2018 को पाँच साल तक चली सुनवाई के बाद कोर्ट ने Asaram को दोषी मानते हुए आजीवन कारावास की सजा सुनाई। अब Asaram की उम्र करीब तिरासी साल हो गई है। बढ़ती उम्र और बीमारियों का हवाला देकर इससे पहले भी Asaram ने कोर्ट से पेरोल की अपील की है। हालाँकि कई अर्जियों के बावजूद Asaram को बाहर आने का मौका नहीं मिला। दो दिन पहले ही Asaram की जेल के अंदर तबीयत बिगड़ी थी, जिसके बाद उसे एम्स ले जाया गया था। इस बीच इमरजेंसी में इलाज के लिए पेरोल के लिए Asaram की ओर से अपील की गई, जिससे हाईकोर्ट ने मंजूरी दी। हाईकोर्ट ने परमिशन दी कि Asaram महाराष्ट्र के माधवबाग हॉस्पिटल में इलाज करवा सकते हैं, लेकिन ये परमिशन सिर्फ़ सात दिन तक के लिए दी गई। वहीं कोर्ट ने पुलिस कस्टडी में इलाज करवाने की परमिशन दी है। इस दौरान जो भी पुलिस कर्मी का खर्चा होगा वो Asaram ही उठाएँगे। Asaram के साथ दो अटेंडेंट और एक डॉक्टर भी जा सकता है। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए The Nagari News. शुक्रिया।